Dear C I S C E student 2022 exam जो देने वाले हैं इस बार, आजकल ये दोस्तों ट्रेंड पे बहुत ज़्यादा चल रहा है कि या तो ऑनलाइन एग्ज़ाम करवाइए हमारा Semester-2 का, या तो हमारा एग्ज़ाम कैंसिल ही कर दीजिए। क्योंकि दोस्तों इंडिया टुडे जैसे इतने बड़े न्यूज़ चैनल ने ये बात कही है, इसका पीछे कारण क्या है, आइए पूरी जानकारी इस वीडियो में पूरी जानकारी डिस्कस करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले यदि अभी तक आपने हमारे ICSE HELP YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिए, ताकि जैसे ही CISCE से कोई लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन मिले हम आप तक सबसे पहले पहुंचा दें। तो दोस्तों बात करते हैं कि क्यों आखिर इंडिया टुडे जैसे बड़े न्यूज़ चैनल ने ये बात बोली है कि या तो ऑनलाइन एग्जाम करवाइए या तो कैंसिल करवा दीजिए। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कोविड केसेस इतना ज़्यादा बढ़ रहे हैं, इतना ज़्यादा कोविड स्प्रेड हो रहा है, इतना ज़्यादा ओमिक्रॉन फैल रहा है, और जो बच्चे हैं अभी लगभग लगभग अधिकतर बच्चों की वैक्सीन नहीं लग पाई है, जिसके कारण इंडिया टुडे जैसे इतने बड़े न्यूज़ चैनल ने ये बात CISCE की तरफ उठाई है कि आप या तो ऑनलाइन एग्ज़ाम करवाइए या तो आप एग्जामिनेशन Semester-2 को कैंसिल कर दीजिए। क्योंकि दोस्तों जितने भी बच्चे हैं CISCE के, चाहे वो ICSE क्लास टेंथ के हों, चाहे वो ISC क्लास ट्वेल्थ के हों, सभी बच्चे Online Mode में ही अभी अपनी पढ़ाई कर रहे हैं, Online Mode में ही अपनी अभी भी वो तैयारी कर रहे हैं। तो सब्जेक्टिव जो दोस्तों एग्ज़ाम होने वाला था ऑफलाइन में, उसको कराना काफ़ी मुश्किल है। क्यों? क्योंकि ऑनलाइन में MCQ ही पॉसिबल हो सकते हैं, सब्जेक्टिव आप Online Mode में किसी भी तरह से दोस्तों नहीं करा सकते हैं। या तो सब्जेक्टिव या तो डिस्क्रिप्टिव आप Online Mode में कराना इम्पॉसिबल सा लग रहा है। अब यहाँ पे CISCE के कुछ ऐसे पॉइंट निकल के आ रहे हैं कि आखिर CISCE इन मुद्दों पे कर क्या रहा है। सबसे पहला पॉइंट है दोस्तों आपका Semester-1 का रिजल्ट आखिर अभी तक इतना लेट क्यों हो रहा है। जरूर उसमें कुछ ना कुछ फेरबदल किया जा रहा है, क्योंकि Semester-2 का एग्जामिनेशन जहां तक है या तो कैंसिल होने के चांस है या तो ऑनलाइन होने के चांस है। 50-50 इसी पे जाके पॉइंट अटक रहा है कि या तो एग्जामिनेशन कैंसिल हो जाएगा या तो Online Mode में करवाया जाएगा। अब यहाँ पे Semester-1 के रिजल्ट आने में देरी इसलिए भी हो सकती है, क्यों? क्योंकि कई सारे बच्चों के जो नंबर होंगे दोस्तों, जैसे कि हमने अपनी पुरानी वीडियो में भी बताया है कि कई सारे बच्चों के नंबर भी कम आए हुए होंगे, इसी वजह से उनको ग्रेस मार्क बढ़ा के या इम्प्रूवमेंट के लिए या तो दोस्तों उनका रिजल्ट में कुछ बढ़ोतरी की जा रही है ताकि बच्चे जो हैं फेल ना हो। क्योंकि डिस्क्रिप्टिव सिर्फ ऑफलाइन ही पॉसिबल हो सकता है। हमने अपने दोस्तों सभी जितने भी एक्सपर्ट हैं, जितने भी हमारे टीचर्स आते हैं, हमने उनसे ये सलाह लिया कि ये बताइए कि कैसे आप डिस्क्रिप्टिव में ऑनलाइन करवा सकते हैं। तो उन्होंने कहा है कि Online Mode में डिस्क्रिप्टिव कराना इम्पॉसिबल है, ये पॉसिबल नहीं हो सकता है।